Hello students and welcome back to the channel THCLASSES। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं data entry operations की एक और marathon क्लास। सो, आप सभी को पता होगा हमारे चैनल पर चल रही है marathon की सीरीज़, जिसमें कि हम आपको थ्योरी एग्ज़ाम की तैयारी करवा रहे हैं। वन शॉट marathon हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं, जिसमें आपको आराम से उस सब्जेक्ट से रिलेटेड जितने भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस या फिर टॉपिक होते हैं आपको वो पढ़ने होते हैं, हमारी वीडियो को एंड तक देखना होता है और आप आराम से अपना पेपर देने चले जाते हैं। ठीक है, तो यही आपकी marathon सीरीज़ का एक और वीडियो है, data entry operations की ये वीडियो होने वाली है। दो सौ उनतीस इसका कोड है टेंथ क्लास वाले बच्चों के लिए। ठीक है, HINDI मीडियम है या फिर इंग्लिश मीडियम है, दोनों मीडियम्स के बच्चे इस वीडियो को देख लीजिएगा और बाकी वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो को बिना किसी देरी के। तो ये जो क्वेश्चन पेपर होता है आपका, ये दो घंटे का है। ठीक है, इस पूरे एग्जाम को देने के लिए आपको दो घंटे का समय दिया जाता है और चालीस मार्क्स का ये पेपर होने वाला है। अब आप पूछोगे कि ये चालीस का क्यों है, क्योंकि इसका जो बाकी जो सिक्सटी मार्क्स हैं वो आपके प्रैक्टिकल में जाते हैं। ठीक है, और इस चालीस में से भी ट्वेंटी परसेंट आपके TMA के मार्क्स होते हैं। ठीक है, ट्वेंटी परसेंट मार्क्स इसमें से भी आपके TMA के होते हैं। अब अगर हम बात करें, किसी भी चीज़ को करने से पहले हमें उसके बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए। तो बहुत से बच्चों को यहाँ पर डाउट होगा कि हमें इसमें पास होने के लिए कितने मार्क्स चाहिए। तो आपको किसी भी थ्योरी एग्जाम में पास होने के लिए थ्योरी का थर्टी थ्री परसेंट लेकर आना होता है, इतना बात आपको पता होगी। तो फोर्टी का अगर हम थर्टी थ्री परसेंट निकालें तो इतना ये बैठेगा आपका थर्टीन पॉइंट टू, यानी कि पास होने के लिए अप्रॉक्सीमेटली थर्टीन से फोर्टीन मार्क्स आपको इस एग्ज़ाम में लेकर आने हैं, जो कि आप चुटकियों में लेकर आ जाएंगे अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो। ठीक है, तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी और इंटरेस्ट के साथ आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। सबसे पहली बात, अगर हम data entry की बात करें तो data entry में आपका क्या-क्या चीज़ें आती हैं। इसमें आपका बेसिकली कंप्यूटर्स, ठीक है, और उससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी हम data entry में पढ़ते हैं। तो कंप्यूटर है तो बेसिकली हमें ये पता होना चाहिए कंप्यूटर आखिर क्या होता है। पहला ही क्वेश्चन आपका ये बनता है, what is a computer. Computer क्या है? कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं, इस तरीके का जो कंप्यूटर होता है या कोई भी लैपटॉप भी एक कंप्यूटर ही माना जाता है, उसको हम जब तक इलेक्ट्रिसिटी नहीं देंगे वो तब तक चलेगा नहीं। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस यानी कि विद्युत उपकरण है ये।
ठीक है, क्या है ये? एक विद्युत उपकरण, यानी जब तक इसमें बिजली या करंट नहीं जाएगा ये डिवाइस नहीं चलेगा। इतनी बात आपको क्लियर है? An elect, a computer is an electronic device that can, क्या कर सकता है ये? Receive, store, process and output data. तो ये जो कंप्यूटर है ये एक ऐसा डिवाइस है जिसमें हम बहुत सारे काम कर सकते हैं। जैसे कि सबसे पहले ये रिसीव करता है, स्टोर करता है, प्रोसेस करता है और फिर डाटा का आउटपुट देता है। मान लीजिए कि आपने कंप्यूटर पे गूगल क्रोम को खोला, ठीक है। अब आपको ये पता लगाना है कि NIOS की डेट शीट आई है या नहीं, थ्योरी एग्जाम की डेट शीट आपको निकालनी है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप इस कंप्यूटर में गूगल क्रोम खोलेंगे। अब उसके बाद आप सर्च करेंगे NIOS। तो यहाँ पर हमने क्या काम किया, पहला काम हमने रिसीव जो था वो किया, यानी कंप्यूटर को जो हमने इंफॉर्मेशन देनी है कि हमें NIOS की थ्योरी मार्कशीट देख, डेट शीट देखनी है, वो हमने इसको रिसीव करवा दी। उसके बाद स्टोर, स्टोर का मतलब क्या है? स्टोर का मतलब ये है कि यहाँ पर इस कंप्यूटर के अंदर, इस गूगल क्रोम के अंदर जितनी भी आपकी वेबसाइट्स रिलेटेड टू NIOS की डेट शीट से होंगी वो सारी यहाँ पर इसमें स्टोर होती हैं। फिर उसके बाद ये प्रोसेस करता है। प्रोसेस का मतलब ये है कि ये देखेगा कि आपने क्या चीज़ इससे मांगी है, आपने कौन सी वेबसाइट से इससे क्या सामान या क्या फिर क्या डाटा मांगा है। आपने बोला कि NIOS की थ्योरी की डेट शीट दिखाओ। अब थ्योरी की डेट शीट अब आप चेक करने जाओगे तो वहाँ पर बहुत सारी वेबसाइट्स मिलेंगी। अब ये कोई एक वेबसाइट जो टॉप वेबसाइट जो ऑफिशियल है वो उसको प्रोसेस करके सबसे ऊपर आपको दिखाएगा और फिर उसके बाद आपको आउटपुट मिल जाएगा। दैट इज इट, यही काम ये करता है। तो ये एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कि रिसीव करता है, स्टोर करता है, प्रोसेस करता है और आउटपुट देता है डाटा का। It is a machine that can perform a variety of task and operations ranging from simple calculations to complex simulations and artificial intelligence. तो ये क्या है? ये एक ऐसी मशीन है जो कि variety of task and operations को परफॉर्म कर सकती है। मतलब इसमें हम करोड़ों काम कर सकते हैं, राइट, है ना। इसमें ना सिर्फ हम गेम्स खेल सकते हैं, ना सिर्फ हम कैलकुलेशन कर सकते हैं, ना सिर्फ हम एआई जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आपकी आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है वो भी हम यहाँ पर देख सकते हैं। सिमुलेशंस कॉम्प्लेक्स कितनी भी बड़ी कैलकुलेशन है वो हम इसमें कर सकते हैं। तो ये बहुत सारी वैरायटी के टास्क को परफॉर्म करता है। अब HINDI वाले बच्चे भी जिस तरीके से जिस लैंग्वेज में मैंने आपको बताया है उसी लैंग्वेज में आपको लिखना है।
आप लिख सकते हैं कि एक कंप्यूटर जो है वो एक विद्युत उपकरण होता है जिसमें कि हम अपने डाटा को भेजते हैं, यह उस डाटा को स्टोर करता है, फिर प्रोसेस करता है और उसके बाद हमें डाटा का आउटपुट देता है। यह एक ऐसी मशीन है जिसमें हम ढेरों अपने काम कर सकते हैं, जैसे कि छोटी से छोटी कैलकुलेशन से लेके एक बड़ी से बड़ी कॉम्प्लेक्स सिमुलेशन तक। ठीक है, उम्मीद करती हूँ समझ आया होगा। कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर बता सकते हैं और I would love to solve all your doubts. और आगे मतलब जो हमने पीछे करवाई हुई हैं उसके वीडियोस आपको मिल जाएंगी। marathon की प्लेलिस्ट हमने बना दी है 12th और 10th दोनों की, तो आप प्लीज़ उसको भी चेकआउट ज़रूर करिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अब बात आती है पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर, यानी कि कंप्यूटर के कौन-कौन से पार्ट्स हैं जो कि ज़रूरी हैं। अभी फ़िलहाल हम बेसिक समझ लेते हैं, बेसिक के बाद हम क्वेश्चंस की तरफ बढ़ेंगे, किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, अब डाटा एंट्री में हमें पता होना चाहिए कंप्यूटर के कौन से बेसिक पार्ट है जो कि बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आता है मॉनिटर या एलसीडी, है ना। मॉनिटर जिसपे कि आप अपने डाटा को देख पाते हैं। मॉनिटर या एलसीडी क्या है, ये it displays whatever you type और ड्रॉ ऑन कंप्यूटर, यानी कि वो हर चीज़ जो आप इस पर टाइप करते हो या ड्रॉ करते हो वह चीज़ आपकी इस तरीके से डिस्प्ले पर दिखाई देती है। आपको मुझे कमेंट में बताना है यह एक इनपुट डिवाइस है या फिर एक आउटपुट डिवाइस है। ठीक है, ये मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। उसके बाद आता है आपका सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, यानी कि आपका सीपीयू। अब ये सीपीयू क्या है? सीपीयू को आप ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर भी बोल सकते हैं। ठीक है, यानी कि कंप्यूटर का ब्रेन जो है ना वो सीपीयू ही है। ये सभी फंक्शंस को, जितने भी कंपोनेंट हैं, सभी फंक्शंस को कंट्रोल करने का काम सीपीयू का होता है। अगर हम नॉर्मली HINDI भाषा में बात करें तो ये कंप्यूटर का दिमाग है या आप कंप्यूटर की आत्मा भी कह सकते हैं। सभी काम इस सीपीयू के अंदर होते हैं। उसके बाद keyboard, it is set of typewriter like which types a text through keys. मतलब कीबोर्ड, कीबोर्ड जिसपे हमें बहुत सारी कीज देखने को मिलती हैं, है ना, जिससे हम टाइपराइटर की तरह टाइप कर सकते हैं। जो भी चीज़ हम चाहते हैं वो हम इस पे टाइप कर सकते हैं। कीबोर्ड आपका क्या है, इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है, ये आपको मुझे कमेंट में बताना है। ठीक है, उसके बाद है माउस। माउस क्या करता है, ये आइटम्स को पॉइंट करने में, मतलब जैसे अभी यहाँ पर आप मेरा कर्सर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर मेरी कर्सर ने मैंने यहाँ पर पॉइंट बनाया तो ये कर्सर इधर है। तो माउस का काम क्या होता है, यही दिखाना कि आपका जो आइटम है, जैसे ये आइटम है, ये मैं पॉइंट करके आपको दिखा पा रही हूँ, ठीक है। कोई एक टेक्स्ट है उसको सिलेक्ट करना है मुझे, मान लीजिए इस टेक्स्ट को मुझे सिलेक्ट करना है, तो ये किससे कर पाऊंगी, ये मैं माउस से कर पाऊंगी, ठीक है। उसके बाद है speaker, it is used for audio output from the computer. ये तो सभी को पता होगा कि ये क्या करता है, ये ऑडियो का आउटपुट, जो हमारे कंप्यूटर में ऑडियो चल रही है उसका आउटपुट हमें स्पीकर बाहर देता है। उसके बाद है printer, it is use to take print out on the paper. ये जो पेपर्स इसमें डाले जाते हैं उनमें ये प्रिंट आउट निकाल के हमें देने का काम करता है। अब इन सभी को आपको मुझे बताना है इनमें से कौन-कौन इनपुट डिवाइस है और कौन-कौन आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस की अगर हम बात करें, और एक होता है आपका पेरिफेरल डिवाइस, ठीक है। पहले हम इनपुट और आउटपुट डिवाइस की बात करते हैं। तो इनपुट डिवाइस वो डिवाइसेस होते हैं जिससे कि हम अपने डाटा को कंप्यूटर में फीड करते हैं या फिर कंप्यूटर में भेजते हैं, और आउटपुट डिवाइस वो डिवाइसेस हैं जिस जिससे हमें डाटा जो है कंप्यूटर से प्रोसेस होके बाहर मिलता है, ठीक है। इसके एग्जाम्पल देख लीजिए। इनपुट डिवाइस में कीबोर्ड, ठीक है। कीबोर्ड कैसे, कीबोर्ड से हम कुछ भी टाइप करेंगे तो टाइप करना और उसके बाद वो जो डाटा है वो कंप्यूटर में जा रहा है, है ना, इसलिए इसको इनपुट डिवाइस बोलते हैं। आपके कैमरा वगैरह हो गए, आ, इसके अलावा ये सभी आपके जो टूल्स हैं ये सारे आपके इनपुट डिवाइस है। स्टाइलस भी आपका एक इनपुट डिवाइस है। नेक्स्ट है आउटपुट। आउटपुट डिवाइस वो डिवाइसेस होते हैं जिससे कि हमें डाटा कंप्यूटर से प्रोसेस होके बाहर दिखता है। जैसे प्रिंटर, प्रिंटर से हमने मान लीजिए कंप्यूटर से मैंने प्रिंटर को कनेक्ट कर रखा है, ठीक है। अब मैंने कोई भी प्रिंट करवाना है तो मैं कंप्यूटर में पहले उसका आ, उसको प्रोसेस करवाऊंगी, उसके बाद ये प्रिंटर में निकलता है। तो प्रिंटर में निकल रहा है, बाहर आ रहा है, इसलिए इसको हम आउटपुट डिवाइस। आउट का मतलब क्या है, बाहर आना, ठीक है, और इनका मतलब क्या है, अंदर जाना। तो वही चीज़ आपकी सेम इस तरीके से अगर आप पढ़ेंगे तो आपको याद भी रहेगा। उसके बाद है मॉनिटर। मॉनिटर पे भी हमें डिस्प्ले बाहर ही दिखती है ना, अंदर थोड़ी ना दिखती है। उसके बाद है स्पीकर, माइक्रोफोन, इसके अलावा स्कैनर आपका, ठीक है, और भी ये सारे डिवाइसेस। अब बात कर लेते हैं पेरिफेरल डिवाइस की। तो बीच में ये सारे आपके पेरिफेरल डिवाइस हैं। इसका मतलब ये होता है ये डिवाइसेस आपके हम एक्स्ट्रा या फिर हेल्पफुल, सहायक डिवाइस भी हम इसे बोल सकते हैं। A peripheral device is an auxiliary device that connects and works with the computer for input, output or storage. An input device provides data and an output device transmits the data processing results. Peripheral refers to an external piece of a computer hardware device. अब पेरिफेरल डिवाइस का मतलब क्या होता है, ये सारे जो डिवाइसेस होते हैं ये तो ज़रूरी होते हैं, बहुत ज़रूरी है ना, लेकिन पेरिफेरल डिवाइस जो होते हैं वो हमारे सिर्फ हेल्प के लिए होते हैं, हमारी हेल्प करते हैं। मान लीजिए आपको, मान लीजिए जस्ट कंप्यूटर को अभी थोड़ा सा साइड में रख के हम एक फ़ोन की बात करते हैं। मान लीजिए आप एक फ़ोन लेके आए हैं, ठीक है, वो आप लेकर आए हैं दो जी बी का। अब आप चाहते हैं कि आपको उसमें आठ जी बी और ऐड करवानी है, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, आप उसके लिए सिंपली उसमें मेमोरी कार्ड डाल देंगे। अब ये जो मेमोरी कार्ड होता है ना, इसको हम पेरिफेरल डिवाइस कह सकते हैं। मतलब ये कंप्यूटर में पहले से नहीं था या फिर फ़ोन में पहले से नहीं था, हमने एक्स्ट्रा इसको डलवाया है और इसकी कोई ऐसी खास ज़रूरत भी नहीं थी, ठीक है। और आ, हमने इसको डलवा के ये हमारी हेल्प ही करेगा, इससे हमारी स्टोरेज बढ़ जाएगी और हमारा काम भी आसान हो जाएगा। तो यही चीज़ आपकी कंप्यूटर में होती है। जो डिवाइसेस ऑक्सिलरी डिवाइस होते हैं, मतलब हमें इनकी ऐसी कोई ख़ास वो नहीं होती नीड, ना ही ये कंप्यूटर में पहले से मतलब बहुत ज़रूरी होते हैं, लेकिन हमने इसको एक्स्ट्रा में रखते हैं। जैसे एक सीडी, सीडी में हम अपनी कुछ डाटा को रख सकते हैं, ठीक है, और सीडी में हम गाने वगैरह रख सकते हैं। फिर उसके बाद हम अपने कंप्यूटर में उसको लगा के और किसी भी तरीके के हम गाने या फिर कुछ कोई भी हमें उसमें डाटा हमने रखा हुआ है वो हमें वहाँ से मिल जाता है। पेन टैब वगैरह कनेक्ट करना, ठीक है, कैमरा कनेक्ट करना, तो ये सारे पेरिफेरल डिवाइस होते हैं। वाईफाई भी एक पेरिफेरल डिवाइस है जो कि हमारी हेल्प करता है। अब यहाँ से आपको पता चल गया होगा पेरिफेरल डिवाइस कौन-कौन से होते हैं, ठीक है, जो कि सिर्फ और सिर्फ ऑक्सिलरी डिवाइस होते हैं, हेल्प करने के लिए होते हैं। और ये जो है कंप्यूटर के इनपुट और आउटपुट और स्टोरेज तीनों ही चीज़ों में काम में आते हैं। इनपुट डिवाइस क्या है, जो कि डाटा प्रोवाइड करवाता है, कंप्यूटर में डाटा प्रोवाइड करवाता है। आउटपुट डिवाइस वो है जो ट्रांसमिट करके डाटा को रिजल्ट हमें देता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब शुरू करते हैं हमारे क्वेश्चंस।
अब हमारे क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है आपका, ये जो मैं आपको क्वेश्चन आंसर्स दिखाऊंगी, ये जो पैटर्न रहेगा ना, सेम यही पैटर्न आपको आपके पेपर में देखने को मिलेगा। यानी फर्स्ट क्वेश्चन हमेशा आपको मैच का मिलेगा, मैच द फॉलोइंग का। सेकंड क्वेश्चन आपको फिर मिलेगा ट्रू और फॉल्स का, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन आपको मिलेगा डिफाइन का, एंड सो ऑन। आपको फिर क्वेश्चन इसी तरीके से जैसे मैं आपको दिखाऊंगी वैसे ही मिलेंगे। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, पेपर बहुत आसान आता है। अगर आप थोड़ा सा भी दिमाग लगाएंगे तो आप आराम से इस पेपर को कर पाएंगे। चलिए तो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन HINDI और इंग्लिश दोनों में हम देखेंगे। सबसे पहले हमें ए और बी इस तरीके से दिया हुआ है, हमें क्या करना है, इसमें मैच द फॉलोइंग करना है। और बहुत से बच्चे ये गलती करते हैं कि आप जो है पेपर पे ही, क्वेश्चन पेपर पे ही आप मैच द फॉलोइंग इस तरीके से करके और आप उसको पेपर को छोड़ देते हो। ऐसा नहीं करना है, आपको आंसर शीट पे, अपनी आंसर बुक पे, जैसे आपने लिखा ए, ठीक है, यहाँ पर आपने ये ए ऐसे लिखा और फिर उसके बाद इसका क्या आंसर है, मान लीजिए इसका आंसर है आपका आ, कोई भी आंसर अभी मैं फ़िलहाल ले लेती हूँ थ्री, तो इस तरीके से आपको पेपर में लिखना है। फिर उसके बाद बी का आंसर फोर है, ठीक है, सी का आंसर फाइव है, ऐसे आपको लिखना पड़ेगा पेपर में। तो ये गलती मत कीजिएगा, ये मैं आपको पहले ही समझा रही हूँ, ठीक है। अब इसको पहले इरेज कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम अपने क्वेश्चन को देखते हैं, ठीक है। चलिए अब शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। ओके, सो फर्स्ट में हमसे बोला है ट्रैक बॉल। ट्रैक बॉल, अब पहले आपने ये पढ़ लिया, उसके बाद आप ये पढ़िए, lines to join flow chart elements नहीं, input device, related files, symbolic codes, design of slide या फिर फाइल डिटेल। अभी हम ट्रैक बॉल के बारे में भी पढ़ेंगे, तो इसका आंसर जो है हो जाएगा इनपुट डिवाइस, ठीक है। ट्रैक बॉल एक इनपुट डिवाइस होता है, ये एक तरह से आप माउस की तरह कह सकते हैं, इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे अभी फ़िलहाल। उसके बाद है कनेक्टर्स। कनेक्टर्स क्या होते हैं? कनेक्टर्स आपके जो कंप्यूटर होता है उसमें आपको अगर कोई आ, किसी तरह की आप कह सकते हैं डाटा केबल वगैरह भी लगाने के लिए आपका होता है, ठीक है, आ, एक तरह से आपके कनेक्ट करता है कंप्यूटर को दूसरे डिवाइस से, या फिर किसी इलेक्ट्रिसिटी का भी अगर हमें वो करना है तो उससे भी हमारे कनेक्टर्स जो हैं वो मदद करते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर है first, lines to join flow chart elements. Flow chart elements जो होते हैं उनके जोड़ने की लाइंस कनेक्टर्स होती हैं, ठीक है।
उसके बाद है स्लाइड लेआउट। स्लाइड लेआउट तो ये क्या करता है, ये स्लाइड लेआउट जो है वो हमें पावर पॉइंट में पीपीटी में देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, पीपीटी में हमें देखने को मिलता है स्लाइड लेआउट। और इसमें हम क्या देख सकते हैं, स्लाइड लेआउट में हम स्लाइड्स किस तरीके की हैं, ठीक है, उसका व्यू कैसा है ये हम देख पाते हैं, किस तरीके के डिज़ाइन हैं उस पर, ठीक है, ये सारी चीज़ें हमें स्लाइड लेआउट में देखने को मिलती हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डिज़ाइन वाला है कहीं, ये रहा, तो इसका आंसर हो जाएगा फाइव। नेक्स्ट है व्यू मेन्यू। व्यू मेन्यू क्या है, व्यू मेन्यू में हम क्या कर सकते हैं, व्यू मेन्यू में हम फाइल की डिटेल्स को पता लगाते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा सिक्स। रिसाइकल बिन, रिसाइकल बिन क्या होता है, एक तरह से आपका ऐसा बिन सा बना होता है आपके कंप्यूटर में जिसमें कि हम फाइल्स को डिलीट करके रख सकते हैं। मतलब अगर हमने अपने कंप्यूटर से फाइल डिलीट कर दी वो सीधा रिसाइकल बिन में जाएगी। तो आपको कहीं दिख रहा है, तो ये रहा इसका answer, deleted files recycle bin में जाती हैं। उसके बाद है assembly language. Assembly language, assembly language किधर जाती है, असेंबली लैंग्वेज क्या होती है, ये आपके सिंबॉलिक कोड होती हैं, सिंबॉलिक कोड होती हैं। अब इसके बारे में थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले आपका था ट्रैक बॉल। तो ट्रैक बॉल क्या है, ट्रैक बॉल इस तरीके का होता है, मैंने आपको बताया, एक तरह से माउस की तरह ये दिखता है। Track ball is an output sorry input device that is mostly used in network और laptop computer instead of mouse. ये माउस की जगह पे काम करता है, ठीक है। ये मोस्टली कब यूज होता है, ये लैपटॉप कंप्यूटर में ज़्यादातर इस्तेमाल होता है, ठीक है। This is a ball which is half inserted and by moving fingers on the ball the pointer can be moved. अब ये जो बॉल होती है ना, ये ट्रैक बॉल, ये हाफ इंसर्टेड होती है, मतलब इस तरीके से होती है ये हाफ इंसर्टेड नीचे की तरफ। अगर हम इसे रोल करेंगे ना तो हम अपने इस पॉइंटर को यहाँ से यहाँ पहुंचा सकते हैं, ठीक है। And by moving fingers on the ball the pointer can be moved. हम इसके ऊपर अपनी फिंगर मूव करेंगे तो हमारे पॉइंटर भी मूव होगा। Since the whole device is not moved, a trackball requires less space than a mouse. A trackball comes in various shapes like a ball, a button or a square. अब इसमें क्या बोला गया है, इसमें ये बोला गया है कि आपकी इसमें क्या होता है, जैसे हम नॉर्मली माउस की अगर बात करें, ये माउस है, अगर हम इसको यहाँ से यहाँ ऐसे ऐसे करेंगे तो ये क्या करता है, ये हिलता है पूरा। इसमें ऐसा नहीं है, ये हाफ इंसर्टेड बॉल है, तो आपको सिर्फ बॉल को टच करना है, बॉल को मूव करना है, तो आप आसा, आसानी से अपने पॉइंटर को इधर उधर कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं।
इसमें आपको पूरा माउस की तरह हिलाने की, इसको मूव करने की ज़रूरत नहीं है और ये आसानी से आपका इस तरीके के से इस्तेमाल होता है। ये ट्रैक बॉल जो है ये बहुत सारी शेप्स में आती हैं, जैसे कि एक बॉल की शेप में, एक बटन की शेप में या फिर एक स्क्वायर की शेप में भी ये आ सकती हैं। अब ऐसे ही अगर हम फिजिकल डिवाइसेस की बात करें, ठीक है, एक मिनट रुक जाइए, हाँ जी, चलिए। तो अगर हम फिजिकल डिवाइसेस की बात करें तो कौन-कौन से ऐसे फिजिकल डिवाइसेस होते हैं? सबसे पहले है माउस, जो कि मैंने आपको बताया। उसके बाद ये ट्रैक बॉल, ये ट्रैक बॉल जो है ये इस तरीके की भी आती हैं, ठीक है, स्क्वायर शेप में। उसके बाद है light pen, light pen, data tablet, data tablet आपने देखा ही होगा, जिससे कि हम टीचिंग वगैरह में भी इस्तेमाल करते हैं। जॉयस्टिक, जॉयस्टिक इस प्रकार की होती है और एक स्पेस बॉल होती है, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रखना है, ये आपके फिजिकल डिवाइसेस हैं। चलिए नेक्स्ट है आपका एक कनेक्टर के बारे में अभी हमने देखा था, है ना। फर्स्ट टॉपिक था आपका ट्रैक बॉल, उसके बाद हमने कनेक्टर के बारे में देखा था। यहाँ पर आपने देखा होगा ना, ये देखिए फर्स्ट टॉपिक तो हमने पढ़ लिया, नेक्स्ट है कनेक्टर्स। अब कनेक्टर्स क्या होते हैं? कनेक्टर्स एक ऐसा डिवाइस होते हैं जो कि हम टर्मिनेट, जो कि टर्मिनेट करते हैं एक सेगमेंट ऑफ केबलिंग और provides an entry point for network devices such as computers, hubs and routers. These can in turn be differentiated according to their external appearance and connection characteristics. For example, there are plugs or sockets and ports. तो ये कनेक्टर्स कुछ इस तरीके के आपको दिखाई देते हैं, जैसे कि यहाँ पर आपने अगर कभी सीपीयू देखा होगा, सीपीयू के पीछे बहुत सारे इस तरीके के पोर्ट्स होते हैं। अब ये जो पोर्ट्स होते हैं इनको आप कनेक्टर्स बोलते हैं, ठीक है, इनको आप कनेक्टर्स बोलते हैं क्योंकि ये क्या करते हैं, ये इस्तेमाल होते हैं। जैसे मान लीजिए हमें कीबोर्ड को कनेक्ट करना है अपने कंप्यूटर से, तो हम क्या करेंगे, कीबोर्ड कनेक्टर्स यहाँ पर अपनी प्लग को लगाएंगे और जो आपकी दूसरा एंड है उसको हम कंप्यूटर में लगा देंगे। तो इससे क्या होगा, इससे कीबोर्ड कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्टर के नाम से ही पता चल रहा है कि भाई एक दूसरे से चीज़ कनेक्ट करनी है हमें, ठीक है। और उसके बाद उसी के साइड में है ये माउस कनेक्टर, जहाँ पे हम कोई चीज़ अगर लगाएंगे, एक मिनट इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं ताकि आपको आसानी से दिखे, ठीक है। उम्मीद करती हूँ अब दिख रहा होगा। ये देखिए, ये देखिए, एक मिनट, हाँ जी, तो देखिए हमने आगे क्या देखा, माउस कनेक्टर। यहाँ पे आप अपने माउस को, आ, माउस की केबल को लगाएंगे और दूसरी साइड आप अपने कंप्यूटर में लगाएंगे तो माउस कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद है साथ में यूएसबी पोर्ट, ये यूएसबी पोर्ट होते हैं जिसमें कि हम अपने यूएसबीज को लगा सकते हैं। और ये है आपका ईथरनेट लैन पोर्ट। लैन की फुल फॉर्म मुझे आपको, चलिए मैं ही बता देती हूँ। लैन की फुल फॉर्म होती है local area network, local area network. और वैन होता है, एक होता है वैन, वैन की फुल फॉर्म होती है वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है। कोई ऐसा नेटवर्क है जो आपको लोकल एरिया में लगाना है, यानी कि मान लीजिए कोई एक स्कूल है, स्कूल का एरिया है, या फिर कोई एक ऑफिस का एरिया है जो कि मतलब, अ, कम डिस्टेंस का है, मतलब ज़्यादा वहाँ पर जगह नहीं घेर रहा है, कम डिस्टेंस का एरिया है, कम लोग नेटवर्क यूज़ करेंगे, तब वहाँ पर आप नेटवर्क कौन सा यूज़ करेंगे, लैन, लोकल एरिया नेटवर्क। और वैन आप तब यूज़ करते हैं जब आपको एक लंबे एरिया में, एक वाइड एरिया में नेटवर्क को लगाना है। इथरनल लैन पोर्ट यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क वाली जो ये होती है, ये होती है दूसरी पोर्ट, ठीक है। उसके बाद है सीरियल कम्युनिकेशन पोर्ट, ये वाली है। नेक्स्ट है parallel port and VGA port, यहाँ पर है माइक्रोफोन की पोर्ट लगती है एक, रेड, ब्लू और येलो, ये तो आपने देखा ही होगा, ये लाइन इन पोर्ट है, ये स्पीकर्स के लिए होती है, और ये यहाँ पर गेम या मिडी पोर्ट होती है, ठीक है। उम्मीद करती हूँ आपको समझ आ गया होगा। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और बाकी सब तो मैंने आपको यहाँ पर समझा ही दिया है भाई। रिसाइकल बिन हम आगे देखेंगे, ठीक है। व्यू मेन्यू वगैरह में हम आपको आ, फाइल डिटेल्स के हमें व्यू मेन्यू में पता चलता है। असेंबली लैंग्वेज एक सिंबॉलिक कोड्स लैंग्वेज है, आ, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। अब अगला क्वेश्चन आता है आपका ट्रू और फॉल्स का। सेकंड क्वेश्चन हमेशा आपका ट्रू और फॉल्स का रहेगा। अब हमें इसमें क्या करना है, हमें इसमें स्टेटमेंट्स को पढ़ना है और स्टेटमेंट से हमें बताना है कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है और कौन सी फॉल्स है। और आपको बेसिकली अपने पेपर को, आ, पेपर में क्या करना है, आंसर नंबर टू आप लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद एक यहाँ पर पूरी लाइन ये छोड़ दीजिएगा, उसके बाद नीचे इस वाली लाइन से ए लिखेंगे और फिर उसके बाद बी, मैं यहाँ पर लिख के भी आपको साथ साथ दिखाती रहूंगी, ठीक है। इस तरीके से आप पूरा अपना डाल दीजिए, क्वेश्चन मत लिखिएगा, फॉर गॉड से क्वेश्चन मत लिखिएगा, ठीक है, बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, machine language programs are written in the form of binary numbers. तो जो मशीन लैंग्वेज प्रोग्राम होते हैं क्या वो बाइनरी नंबर्स की फॉर्म में लिखे जाते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ट्रू, ट्रू, ठीक है।
आप लिखेंगे अपनी आंसर शीट में ट्रू। क्यों लिखे जाते हैं? मशीन लैंग्वेज जो होती है, बाइनरी नंबर्स कौन से होते हैं? 0 एंड 1, और मशीन लैंग्वेज हमेशा 0 एंड 1 नंबर पे ही चलती है, तो ये एक बाइनरी नंबर है, ठीक है, इसलिए इसका आंसर ट्रू है। Next, C and D drives are not a part of hard disk drive. तो ये कह रहा है जो सी और डी ड्राइव्स होती हैं वो एच डी डी यानी हार्ड डिस्क ड्राइव का पार्ट नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ट्रू। आप बोलोगे ऐसा क्यों? ठीक है, इसका आंसर फॉल्स हो सकता था। क्यों, कब हो सकता था? जब यहाँ पर नॉट ना हो, ठीक है, नॉट ना हो, यहाँ पर अभी नॉट है कि सी और डी ड्राइव्स एच डी डी का पार्ट नहीं है। अगर पूछता कि सी और डी ड्राइव्स एच डी डी का पार्ट है तो आप बोलते हैं फॉल्स है। अब ऐसा क्यों? सी और डी ड्राइव्स आपने देखा होगा ये एक डिफरेंट काइंड ऑफ ड्राइव्स होती है, मतलब इनकी डिफरेंट अलग से एग्जिस्टेंस होती है, ठीक है, ये अलग हार्ड ड्राइव हो सकती हैं अपने आपके कंप्यूटर में, ज़रूरी नहीं है कि एच डी डी का पार्ट हो, ठीक है, तो इसका आंसर ट्रू है। Next question, whenever a program is run an icon representing the program appears on the task bar. तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर भी है ट्रू, ठीक है। इसका मतलब क्या है? जब भी, जब भी कोई प्रोग्राम रन होता है तब प्रोग्राम का एक आइकन टास्क बार पर दिखाई देता है, तो ये बिल्कुल ट्रू है। जब भी आप कोई भी कंप्यूटर में प्रोग्राम चलाएंगे, मान लीजिए ये प्रोग्राम है, कंप्यूटर की स्क्रीन है, ठीक है, नीचे यहाँ पर आपको इस तरीके से दिखता है, यहाँ पर आपको दिखाई देगी स्टार्ट बटन, ठीक है, यहाँ पर आपका सर्च बटन होता है और यहाँ पर आपके कुछ आइकन बने होते हैं। कुछ तो होते हैं बाय डिफॉल्ट आइकन, लेकिन कुछ होते हैं, मान लीजिए मैंने यहाँ पर क्रोम चलाया, ठीक है, क्रोम चलाया तो वो क्रोम यहाँ पर, ये जो होता है ये टास्क बार होता है, ठीक है, इसको हम टास्क बार बोलते हैं। तो आपसे कह रहा है कि वो जो आइकन है वो यहाँ पर दिखाई देगा, हाँ बिल्कुल ऐसा ही होता है, तो यहीं पे ये वो आइकन दिखाई देता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर भी हो जाएगा ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a spreadsheet program the formula bar is not resizable which means it can not accumulate long formulas. तो इसके लिए आप देखिए मैंने ये इमेज लगा रखी है। अब मान लीजिए आपको एक फॉर्मूला बार पे कोई फॉर्मूला लिखना है, मान लीजिए यहाँ पर आपको कोई फॉर्मूला लिखना है। अब अगर हम चाहें तो क्या हम इसको रिसाइज कर सकते हैं कि मान लीजिए बहुत बड़ा फॉर्मूला है, ठीक है, मैंने ये फॉर्मूला लिखा और ये पूरा इस शीट में आ गया और थोड़ा बड़ा फॉर्मूला है, तो क्या हम इसको रिसाइज कर सकते हैं इस तरफ से? बिल्कुल कर सकते हैं। ये आइकन आपको इस तरह से दिख, दिख रहा है, इसको आप इस तरीके से, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मैं, मुझे ये जो आइकन है इसको मुझे रिसाइज करना है, तो आपको इस तरीके से ये दिखाई देगा, इसको आप ऐसे बड़ा भी कर सकते हैं। तो यही आपसे यहाँ पर पूछा गया है, क्या आप उस, अ, स्प्रेडशीट प्रोग्राम में फॉर्मूला बार को रिसाइजेबल नहीं कर सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि हम उसमें उसको कर सकते हैं, रिसाइज कर सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा फॉल्स, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आपको बोला है नॉट रिसाइजेबल। नेक्स्ट है E, for installing any software such as a word processing program in the computer you can take the help of control panel option. तो किसी भी आ, प्रोग्राम को या किसी भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के लिए हमें कंट्रोल पैनल ऑप्शन की ज़रूरत होती है। तो ये बिल्कुल ट्रू है। अगर हमें कोई भी प्रोग्राम इंस्टॉल करना है या फिर अनइंस्टॉल भी करना है तो इसके लिए हमें कंट्रोल पैनल की ज़रूरत होती है। हमें येस या नो पे क्लिक करके उसको इंस्टॉल या अनइंस्टॉल करना पड़ेगा, इजाज़त उसकी लेनी पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for finishing slide slide show press end key on the keyboard. मान लीजिए कोई एक स्लाइड शो चल रहा है कंप्यूटर स्क्रीन पर, अगर हमें उसको हटाना है, मतलब फिनिश हो गया है मेरा, ठीक है, तो क्या एंड की दबाएंगे या फिर एस्केप की दबाएंगे? आप मुझे बताइए, एंड की दबाएंगे या फिर एस्केप की दबाएंगे? तो इसका आंसर हो जाएगा फॉल्स, ठीक है, एंड की नहीं दबती है किसी भी स्लाइड शो को फिनिश करने के लिए एस्केप की, ई एस सी, एस्केप की दबाई जाती है, ठीक है। उम्मीद करती हूँ ये भी क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से समझ आ गया हो। आगे बढ़ते हैं। तो भाई अब थर्ड क्वेश्चन मैंने आपको बताया था डेफिनेशन वाला आता है हमेशा, ठीक है, फोर मार्क का ये क्वेश्चन होता है। फर्स्ट में आपसे बोला है सॉफ्टवेयर बताओ, सेकंड है आपका क्लिप आर्ट को डिफाइन करना है, थर्ड है माई कंप्यूटर को और फोर्थ है स्लाइड व्यूज को। सेम आपका HINDI में दिया हुआ है। निम्न को परिभाषित करें, software, clip art, my computer, slide views. तो चलिए करते हैं इसको डिफाइन। सबसे पहले सॉफ्टवेयर की बात आती है। तो सॉफ्टवेयर क्या होता है, डेफिनेशन है इसकी, software are the instructions given to a computer in the form of a program. तो आप अगर नॉर्मल भाषा में लिखें, आपको कुछ समझ नहीं आ रहा तो आप लिख दीजिए software is a set of instructions, ठीक है, software is a set of instructions of program. Software एक इंस्ट्रक्शन का ऐसा सेट होता है प्रोग्राम के लिए जो कि हमें प्रोवाइड करना होता है कंप्यूटर को। Software is the set of program which are used for different purpose. ये डिफरेंट पर्पसेस के लिए इस्तेमाल होते हैं। Software are all the programs used in a computer to perform certain task. कोई हमें सर्टेन टास्क परफॉर्म करना है तो उसके लिए हम सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं। मान लीजिए फॉर एग्जांपल आप अपने फ़ोन में ऐप किस का इस्तेमाल क्यों करते हैं? ऐप क्या होती है? ऐप क्या होती है? ऐप एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन ही है। जिस तरीके से आप अपने फ़ोन में ऐप्स को चलाते हैं उसी तरीके से आपको कंप्यूटर में सॉफ्टवेयर को चलाना होता है, ठीक है। सॉफ्टवेयर के बिना आप जो है उसमें काम नहीं कर पाएंगे। सॉफ्टवेयर क्या है? एक इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है, आपको मुझे बताना है। उसके बाद है हार्डवेयर। हार्डवेयर की अगर हम बात करें तो हार्डवेयर जो होता है वो ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम टच कर सकते हैं। टचेबल थिंग्स आर हार्डवेयर, ठीक है। टचेबल थिंग्स आर हार्डवेयर जो कि हमें आउटपुट प्रोवाइड करवाते हैं। आउटपुट डिवाइस है ये एक। और सॉफ्टवेयर जो है वो अनटचेबल है, मतलब हम इसे टच नहीं कर सकते हैं। क्या कभी आप किसी ऐप को अंदर, फ़ोन के अंदर, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप ऐप पे टच करके उसको ओपन कर लीजिए, मैं ये नहीं कह रही हूँ, मैं ये कह रही हूँ कि आप उसको अंदर से टच कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं ना। मान लीजिए सॉफ्टवेयर में आपका एम एस वर्ड है, एम एस वर्ड क्या है? एक सॉफ्टवेयर है, उसको आपको चलाना है तो आप उस पर क्लिक करेंगे तभी आप उसको चला पाएंगे, वो भी कंप्यूटर के अंदर स्क्रीन के अंदर आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो वही है आपका कि भाई ये एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन है जो कि जिसमें कि सारे प्रोग्राम्स होते हैं, प्रोग्राम्स का सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन जो कि कंप्यूटर में चलता है, और ये एक इनपुट डिवाइस होता है। हार्डवेयर एक आउटपुट डिवाइस है, टचेबल थिंग है हार्डवेयर, और सॉफ्टवेयर नॉन टचेबल थिंग्स है। अब सॉफ्टवेयर कितने टाइप्स के होते हैं? सॉफ्टवेयर आपके चार टाइप के होते हैं, ठीक है। पहला है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, नेक्स्ट है प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर, उसके बाद है system software and then driver software. Application software वो होते हैं जिसमें कि हम सारी अपनी एप्लीकेशंस को रन करते हैं, ठीक है, जिसमें कि सारी एप्लीकेशंस रन होती हैं। प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर जैसे कि हमारे हो जाते हैं एच टी एम एल वाले सॉफ्टवेयर, ठीक है, कोडिंग वाले सॉफ्टवेयर जिसमें हम प्रोग्रामिंग कर पा रहे हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर जो सिस्टम के लिए, सिस्टम के अंदर सॉफ्टवेयर होते हैं ऑलरेडी। ड्राइवर सॉफ्टवेयर जो ड्राइव्स को जो है मैनेज करने के लिए सॉफ्टवेयर होते हैं। अब सॉफ्टवेयर का आपको समझ ही आ गया होगा। उसके बाद है आपका क्लिप आर्ट के बारे में, है ना। नेक्स्ट आपका डिफिनेशन थी क्लिप आर्ट के बारे में। Define clip art. Clip art क्या होती है? क्लिप आर्ट बेसिकली एक कलेक्शन होती है पिक्चर्स की और इमेजेस की, जिसमें कि जिसको हम इंपोर्ट कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट या किसी प्रोग्राम के अंदर, ठीक है। मान लीजिए मैंने एक वर्ड फाइल खोली हुई है, मैं आपको इसका प्रैक्टिकल करके दिखाती हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ आए, ठीक है।
देखिए, इसका प्रैक्टिकल करने के लिए हमने यहाँ पर अपना वर्ड खोल लिया है, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, वर्ड में आपको इंसर्ट पे जाना है। यहाँ पर आपको इलस्ट्रेशंस में दिखेगा क्लिप आर्ट का ऑप्शन। ये देखिए क्लिप आर्ट का ऑप्शन दिखेगा। इसमें क्या होता है, इसमें आप अपने डॉक्यूमेंट के अंदर, ये मेरा पूरा एक डॉक्यूमेंट है, ठीक है, इसके अंदर आपको कोई इमेज लगानी है या कोई ऐसी ड्राइंग लगानी है या कुछ भी ऐसा लगाना है तो यहाँ पे आपको इस पे क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके से क्लिप आर्ट खुलती हुई दिखाई देगी। यहाँ पर आपको सर्च करना पड़ेगा। मैं इसको जूम कर देती हूँ, ये जूम नहीं होगा, एक मिनट, इसको हम थोड़ा सा रिसाइज कर लेते हैं इसका। ये देखिए ऐसे, ठीक है। इस पे हम सर्च करते हैं girl, G I R L girl, इस पे हमने सर्च किया और गर्ल सर्च करने के बाद आपको इस तरीके से दो इमेजेस दिखाई दी। मान लीजिए मैंने ये इमेज लगानी है तो मैं इस पे क्लिक करूंगी और ये इमेज इस तरीके से यहाँ पर लगकर आ जाएगी। इसको हम आ, जो है मूव भी कर सकते हैं, इसको हम रिसाइज भी कर सकते हैं। तो ये होती है आपकी क्लिप आर्ट, ठीक है। अब इसकी हम डेफिनेशन अच्छी तरह देखते हैं। तो हमने क्या देखा, क्लिप आर्ट क्या है, क्लिप आर्ट कलेक्शन है पिक्चर्स की या इमेजेस की जो कि हमें इंपोर्ट करनी होती है डॉक्यूमेंट या किसी दूसरे प्रोग्राम के अंदर। ये इमेजेस रास्टर ग्राफिक की भी हो सकती हैं या वेक्टर ग्राफिक की भी हो सकती हैं। क्लिप आर्ट गैलरीज जो होती है वो कहीं से भी इमेजेस ले सकती है, मतलब हंड्रेड्स इमेजेस भी हो सकती हैं एक चीज़ की, या फिर थाउजेंड्स ऑफ इमेजेस भी ये ले सकती हैं, ठीक है। यही आपका क्लिप आर्ट होता है। उसके बाद था आपका माई कंप्यूटर को डिफाइन करना था, है ना। यहाँ पर आपका थर्ड फर्स्ट क्वेश्चन भी हो गया, सॉफ्टवेयर भी हमने देख लिया, क्लिप आर्ट भी देख लिया। उसके बाद माई कंप्यूटर और स्लाइड व्यूज देखते हैं। माई कंप्यूटर क्या होता है? My computer is a feature of Microsoft Windows. ये माइक्रोसॉफ्ट विंडोज का एक फीचर है that was originally introduced in Windows 95 and it is available in all subsequent versions. It allows you to browse and organize the files on your computer drives. मतलब हमारे कंप्यूटर में जितनी भी ड्राइव्स हैं, जितनी भी चीज़ें हमने इसमें डाटा के तौर पे स्टोर करके रखी हुई हैं, वो सारी हम कहाँ देख सकते हैं, वो हम माई कंप्यूटर में देख सकते हैं। अब विंडोज़ एक्सपी में अलग तरीके का माई कंप्यूटर था, ठीक है, विंडोज़ मतलब काम इनका सेम यही था, लेकिन यहाँ पर आइकन अलग अलग थे, ठीक है। विंडोज़ सेवन में कंप्यूटर इस तरीके का था, ठीक है। अब विंडोज़ एट में दिस पीसी के नाम से आता है और विंडोज़ टेन में इस तरीके का आइकन बन के आता है दिस पीसी के साथ, ठीक है। तो ये सारे थे आपके माई कंप्यूटर के अलग अलग आइकन्स। तो ये क्या करता है, ये हमें अलाउ करता है कि हम ब्राउज कर सकें या फिर ऑर्गेनाइज कर सकें जो फाइल्स हमारे कंप्यूटर ड्राइव में हैं।
नेक्स्ट आपका है स्लाइड व्यू। स्लाइड व्यू क्या है उसकी डेफिनेशन हमें यहाँ पर बतानी है। Slide show view in PowerPoint, ये किसमें होता है? पीपीटी में होता है। पीपीटी में क्यों होता है? क्योंकि वहाँ पर आपकी स्लाइड्स बनती हैं, ठीक है, इसलिए। Lets you show a presentation on or from your computer. You can view either the entire presentation or just a few slides. This is the best way to view or preview a presentation to ensure it is clear, focused and impactful in the way you want. Slide view is where you build and customize individual slides in an articulate storyline course. अब ये देखिए, आप प्रेजेंटेशन आपने कभी अगर देखी हो या फिर बनाई हो तो इसमें आपको इस तरीके का प्रेजेंटेशन व्यू मिलता है। इसको हम स्लाइड व्यू भी बोल सकते हैं, ठीक है। जो पुराने वर्जन है उसमें ये स्लाइड व्यू के नाम से है। और यहाँ पर आपको दिखाई देगा स्लाइड्स के अलग-अलग views, normal, outline view, slide sorter, notes page, reading view, ठीक है। यहाँ पर मास्टर व्यू भी है, slide master, handout master, notes master. तो स्लाइड व्यू क्या करता है, हमारे पावर पॉइंट में जो हमने प्रेजेंटेशन बनाई हुई है या फिर हमने कंप्यूटर से कोई प्रेजेंटेशन ली है, उस पूरी प्रेजेंटेशन को किस तरीके से हमें देख-, देखना है, हमें उसको पूरा पढ़ना है, इस तरीके से देखना है या फिर रीडिंग व्यू लेना है उसका, तो कैसे हमें उसे देखना है, किस तरीके से हमें उसको शो करना है, ये हम स्लाइड व्यू से देखते हैं, स्लाइड व्यू से हम कंट्रोल कर पाते हैं, ठीक है। अब हमें मान लीजिए हमें कुछ ही फ्यू, फ्यू व्यूज लेने हैं, फ्यू स्लाइड्स लेनी है, तो वो काम भी हम स्लाइड व्यू से कर पाएँगे। उम्मीद करती हूँ आपको ये पूरा समझ आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका शॉर्ट नोट के ऊपर है, आपको शॉर्ट नोट लिखने हैं फोर्थ क्वेश्चन में। ए पार्ट है आपका कंपाइलर, बी है मैनेजिंग डॉक्यूमेंट, सी है page break and then third, D है आपका रिप्लेसिंग टेक्स्ट। तो सबसे पहले कंपाइलर, कंपाइलर, कंपाइलर का नाम ही है किसी भी दो चीज को कंपाइल करना, ठीक है। अब क्या होता है इसका मतलब, डेफिनेशन है a compiler is a special program, ये एक स्पेशल प्रोग्राम है that translates a programming language source code into machine code, byte code और अनदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। ये एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को या मशीन लैंग्वेज को, ठीक है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को किसमें कन्वर्ट करता है, मशीन लैंग्वेज में कर देता है, ठीक है, या फिर आप कह सकते हैं बाइनरी फॉर्म में कर देता है, कंपाइलर, कंपाइल करना दो चीज़ों को, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को किसमें कंपाइल कर रहा है, बाइनरी फॉर्म में या फिर मशीन लैंग्वेज में कंपाइल कर रहा है। It is a special program, ये एक स्पेशल प्रोग्राम है जो ट्रांसलेट करता है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को मशीन कोड में या बिट कोड में या फिर किसी और दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में। आप यहाँ पर देख ही पा रहे होंगे ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, इसने कंपाइल किया, कंपाइल करके एग्जीक्यूट किया और फिर उसके बाद थ्री जीरो रन करके यहाँ पर हमें मशीन लैंग्वेज में लिखकर दे दिया। यही आपका कंपाइलर होता है। नेक्स्ट आपका है मैनेजिंग डॉक्यूमेंट्स, तो पढ़ लेते हैं इसके बारे में। Documents management is a system और process use to capture, track and store electronic documents such as PDFs, word processing file and digital images of paper based contents. Document management can save your time and money. तो बेसिकली यहाँ पर क्या है, डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट नाम से ही पता चल रहा है इसका आपको कि ये क्या करेगा, ये हमारे डॉक्यूमेंट को मैनेज करने में मदद करेगा। इसमें ये एक ऐसा सिस्टम होता है या एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें हम कैप्चर कर सकते हैं, ट्रैक कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं अपने इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट को, जैसे कोई pdf है, ठीक है, या कोई प्रोसेसिंग फाइल है या डिजिटल इमेज है, ठीक है, उसको हम अपने कंप्यूटर में स्टोर करके रख सकते हैं, उसको हम अपने कंप्यूटर में ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है, उसको हम एडिट कर सकते हैं। तो ये सारे काम हम कंप्यूटर में मैनेज करने का कौन करता है, document management. Document management can save your time and money. ये हमारे पैसे को भी बचाता है और हमारे टाइम को भी। उसके बाद सी पार्ट था आपका a page break. Page break, page break क्या होता है, हार्ड पेज ब्रेक क्या होता है, ये कोड इंसर्ट होता है सॉफ्टवेयर प्रोग्राम के द्वारा, ठीक है, telling the printer where to end the current page and begin the next. ये क्या करता है, ये ऐसा काम करता है कि ये प्रिंटर को बता देता है कि कहाँ से हमें अभी करंट का पेज एंड करना है और कहाँ से हमें दूसरा पेज बिगिन करना है, शुरू करना है। After inserting the page break, a symbol indicating the page break is shown and the cursor is placed on the next page, ठीक है, तो हमारा जो कर्सर है वो दूसरे पेज पे चला जाएगा। इसका एक एग्जांपल हम देख लेते हैं यहाँ पर। चलिए इसका एग्जांपल हम देख लेते हैं पेज ब्रेक का। इसका एग्जांपल आप कुछ इस तरीके से समझ पाएंगे। थोड़ा इसको हम जूम इन कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हमें इंसर्ट में पेजेस में हमें ये ऑप्शन दिखता है पेज ब्रेक का, ठीक है। पेज ब्रेक पे अगर हम क्लिक करते हैं तो ये देखिए, ये हमारा जो पेज था, ये जो ये एक फर्स्ट पेज है, ये सेकंड पेज है, और कर्सर जहां था वो दूसरे जगह पर वो मूव हो गया है, ठीक है। अब अगर हम तीसरे बार करते हैं तो कर्सर वही है और जो हमारा आ, आप कह सकते हैं डाटा था वो थर्ड पेज पे चला गया। अब दोबारा अगर हम करते हैं तो वो फोर्थ पेज पे चला गया। तो यही है आपका कि भाई पेज ब्रेक में क्या होगा, पेज ब्रेक में ये एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है, इंसर्टेड होता है पहले से, इसमें हमें पता चलता है, ये प्रिंटर को बोलता है कि कहाँ पे हमें करंट पेज को एंड करना है और कहाँ से शुरू करना है। और पेज ब्रेक देने के बाद हमारा एक सिंबल इंडिकेट होता है पेज ब्रेक का, और वहाँ पर जहाँ पर हमारा कर्सर है वो नेक्स्ट पेज पे चला जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट है आपका रिप्लेसिंग टेक्स्ट, ठीक है। टेक्स्ट रिप्लेस करने के लिए आपको क्या करना है, ये देखिए, ये था ना आपका third question, fourth question replacing text, इसको हमें शॉर्ट नोट सा लिखना है एक। तो रिप्लेस करने के लिए किसी भी टेक्स्ट को हमें क्या करना होगा, ये एक मैग्नीफाइंग ग्लास होता है, इस पे हमें क्लिक करना है, जिसको हम एडिटिंग के नाम से भी जानते हैं। और यहाँ पर आपको थर्ड सेकेंड नंबर पे रिप्लेस का ऑप्शन दिखता है, इस पे अगर आप क्लिक करते हैं तो आपको इस तरीके का पॉपअप दिखाई देगा, फाइंड एंड रिप्लेस का। इस पे आपको क्या करना है, रिप्लेस यहाँ पर दिख रहा है आपको, फाइंड what. मान लीजिए मुझे ओल्ड की जगह न्यू लिखना है। वर्ड को रिप्लेस करने का मतलब है कि हमें एक जो वर्ड है, ठीक है, मान लीजिए मुझे लिखना है पुअर की जगह रिच, मैंने रिच की जगह पुअर लिख दिया। अब मुझे वापस चेंज करके पूरे डॉक्यूमेंट में जहाँ भी रिच है ना वहाँ पे मुझे पुअर लिखना है। आपने थ्री इडियट्स तो पक्का देखी ही होगी, उसमें आपने ये चीज़ नोटिस करी होगी कि आमिर खान क्या करता है, आमिर खान वहाँ पर जो आपका वो वर्ड होता है उसको चेंज करके बलात्कार वर्ड में वो चेंज कर देता है उसको, है ना। तो वो कहाँ से करता है, वो सभी डॉक्यूमेंट्स में कैसे चेंज होता है, वो रिप्लेस से चेंज होता है, ठीक है। यहाँ पर जो पुराना वर्ड था वो लिखना होगा और जो नया वर्ड हमें लिखना है वो यहाँ पर लिखना होगा। उसके बाद रिप्लेस ऑल करके हमें जितने भी डॉक्यूमेंट में जहाँ भी ये आ रहा है वहाँ पे हम रिप्लेस ऑल करके कर सकते हैं, या फिर हम फाइंड नेक्स्ट करके जहाँ जहाँ हमें चेंज करना है वो हम चेंज कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए इसकी प्रोसेस देखते हैं। Select the magnifying glass and then select replace. हमें पहले इस पे क्लिक करना है, फिर उसके बाद रिप्लेस पे क्लिक करना है, उसके बाद replace with box, type the replacement text, जहां मतलब मैंने आपको बताया क्या आपको रिप्लेसमेंट टेक्स्ट करना है, ओल्ड की जगह अगर न्यू करना है तो आप वो करेंगे। सिलेक्ट रिप्लेस ऑल और रिप्लेस, या तो आप रिप्लेस पे क्लिक करिए या फिर रिप्लेस ऑल पे क्लिक करिए। You can also open the basic find and replace pane with the keyboard shortcut control H. आप सीधा कुछ मत करिए, कंट्रोल एच दबा दीजिए, आपका ये खुल के आ जाएगा ये पूरा आपका पैनल, और आप आराम से इसको कर सकते हैं। आपको मैग्नीफाइंग ग्लास पे भी क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका fifth question, differentiate between the following. हमारा यहाँ पर ये किस चीज़ का है, ये अंतर का है, ठीक है ना, हमें अंतर बताना है, निम्न के बीच अंतर स्पष्ट कीजिए। फर्स्ट है copying text and moving text, and then second है bulleted list and numbered list. तो कॉपिंग टेक्स्ट यानी कि कॉपी करके टेक्स्ट को दूसरी जगह कॉपी करना, ठीक है। मूविंग टेक्स्ट यानी कि यहाँ से मैंने टेक्स्ट को उठाया और दूसरी जगह पे मूव कर दिया। कॉपी करना, वहाँ से टेक्स्ट को लिया पर वहाँ पे भी रहेगा वो टेक्स्ट और दूसरी जगह पे भी रहेगा, ठीक है। Copying versus moving. Copying a command that allows creating a similar file or a directory in a new location. हमें कोई भी टेक्स्ट अगर यहाँ से दूसरी जगह पे सेम लिखना है, ठीक है, same file, same similar text लिखना है या नई लोकेशन पे हमें सिमिलर टेक्स्ट लिखना है, तो हम क्या करेंगे, कॉपी करेंगे। ये क्या करता है, डुप्लीकेट बना देता है फाइल का या डायरेक्टरी का दूसरी लोकेशन पे, और ये ओरिजिनल कंटेंट को कुछ अफेक्ट नहीं करेगा। यहाँ पे जो ओरिजिनल चीज़ थी वो यहीं रहेगी, बस हम दूसरी जगह उसको कॉपी करके लिख रहे हैं। मूविंग टेक्स्ट का मतलब क्या है, ये एक ऐसी कमांड होती है जिससे कि हम रीलोकेट कर सकते हैं। यहाँ से उठाया और इस जगह पे रख दिया, ठीक है। मूव करना क्या होता है, उठा के दूसरी जगह रख देना, है ना। कॉपी करना क्या होता है, यहीं यहाँ से लिया और दूसरी जगह पे कॉपी कर दिया, नकल कर दी। तो यही चीज़ है, रीलोकेट करता है ये ओरिजिनल फाइल को और एक डायरेक्टरी जो है नई लोकेशन पे बना देता है। ये ट्रांसफ़र करता है ओरिजिनल फाइल को और एक डायरेक्टरी जो है दूसरी लोकेशन पे बनती है, और ये ओरिजिनल कंटेंट को डिलीट कर देता है। मतलब यहाँ जो चीज़ थी वो हट जाएगी और वो चीज़ फिर यहाँ आ जाएगी। तो यही आपका कॉपी और मूविंग में अंतर। उसके बाद है आपका बुलेटेड लिस्ट और नंबर्ड लिस्ट। तो ये बुलेटेड लिस्ट और नंबर लिस्ट जो होती है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। वर्ड में अगर आप जाएं तो वर्ड में आपको ये कहाँ मिलेगी, यहाँ पे, ठीक है। ये आपकी बुलेटेड लिस्ट है जिसमें हमें बुलेट्स के तौर पे सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, और ये आपकी नंबर्ड लिस्ट होती है, वन टू थ्री करके, वन टू थ्री ऐसे, ठीक है, ऐसे first second third A B C. तो ये आपकी होती है नंबर्ड लिस्ट। अब इसमें क्या अंतर है, ये एक बुलेटेड लिस्ट है। इस बुलेट्स को जब आप यूज़ करते हैं जब आपको कोई चीज़ ऑर्डर में नहीं रखनी होती है। मान लीजिए आपने कोई नाम लिखे, सीमा, रीमा, और मीना, ठीक है। और आपको ये कोई ऑर्डर में नहीं रखना, आपको मतलब कोई ऐसे रैंडमली आपने नाम लिख दिए तो आप क्या करेंगे, इस तरीके से बुलेट्स बना देंगे, ठीक है। डॉक्यूमेंट में इस तरीके से आप बुलेट्स बना देंगे। तो ये होती है आपकी बुलेट लिस्ट जहाँ पे ऑर्डर नहीं मैटर करता है। और ये बुलेट लिस्ट क्या करती है, ऑर्गेनाइज करने में हेल्प करती है, ऑर्गेनाइज करने में कंटेंट को। और उसके बाद अगर हम बात करें नंबर्ड लिस्ट की, नंबर्ड लिस्ट जो है वो तब मैटर करती है जब हमें ऑर्डर में सारी चीज़ लिखनी है। तो मान लीजिए मुझे लिखना है, मुझे ऐसे लिखना है कि सीमा फर्स्ट आई है, मीना सेकंड आई है और रीमा थर्ड आई है। तो हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले फर्स्ट पे कौन आया है, सीमा आई है। सेकंड पे कौन आया है, मीना आई है। और थर्ड पे कौन आया है, रीमा आई है। तो ये चीज़ जब हमें ऑर्डर में लिखनी हो तब हम बुलेटेड, तब हम नंबर्ड लिस्ट का इस्तेमाल करेंगे, और जब हमें बुलेट्स में लिखनी हो, मतलब ऑर्डर में नहीं लिखनी है, तो बुलेटेड का इस्तेमाल करेंगे। नंबर्ड लिस्ट जो है वो ऑर्गेनाइज करने में कंटेंट को हेल्प करती है। उम्मीद करती हूँ आपको समझ आ गया हो ये फिफ्थ क्वेश्चन भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। हमें अब हम यहाँ पे क्वेश्चंस का आंसर करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है how can you change the alignment of the text. मतलब कोई टेक्स्ट है उसका अलाइनमेंट आप कैसे चेंज कर सकते हैं। ये आपके अलाइनमेंट होते हैं, ठीक है, जिस तरीके से दिखाए गए हैं वैसे ही हैं। ये है आपका लेफ्ट अलाइन। मान लीजिए एक पूरा डॉक्यूमेंट है, ठीक है, ये एक पूरा डॉक्यूमेंट है, यहाँ से मैंने स्टार्ट किया लिखना ए बेसबॉल, तो ये मैंने कहाँ से लिखा है, अलाइन कहाँ से किया है, लेफ्ट साइड से, ये बिल्कुल इस तरफ से मैंने अलाइन किया है ए बेसबॉल। अगर मुझे सेंटर लाइन करना है, सेंटर लाइन करना है तो मैं इसको लिखूंगी बीच में, ठीक है। अगर हम इसको साइड में लिख के आ, इस पे इस पे क्लिक कर देंगे तो वो ए बेसबॉल बीच में आ जाएगा। अगर हमें राइट अलाइन करना है, मतलब कि इस तरफ से लिखना है, तो क्या करेंगे, ए बेसबॉल, ये किस तरफ से आ गया, राइट से आ गया। अगर हमें जस्टिफाई करना है, जस्टिफाई का मतलब होता है ना इस तरफ ना इस तरफ, दोनों तरफ बराबर, ठीक है, बराबर स्पेस। जैसे ये देखिए ए बेसबॉल, इसको आप कह सकते हैं बीच में भी रहेगा वो, लेकिन अगर हम बड़ा पैरा लिख रहे हैं तो यहाँ पर और यहाँ पर दोनों तरफ सेम स्पेस रहेगा, ठीक है। तो अलाइनमेंट पढ़ते हैं। Alignment is how text flows in relation to the rest of the page, मतलब पूरे पेज के अकॉर्डिंग वो कैसे अलाइनमेंट हो रहा है उसका, बाकी पेज को कैसे तरीके से हम छोड़ रहे हैं। और column, table call, table cell, text box, there are four main alignments. चार मेन अलाइनमेंट होते हैं, left, right, centre and justified. Left मतलब लेफ्ट से स्टार्ट होगा टेक्स्ट, राइट मतलब राइट से होगा, सेंटर से बीच में से टेक्स्ट हम लिख रहे हैं, ठीक है। जस्टिफाई का मतलब दोनों तरफ सेम स्पेस हो रहा है। Left aligned text is text that is aligned with the left edge, ठीक है। राइट अलाइंड जो है वो राइट एज से स्टार्ट होता है। तो यही था बेसिकली इसमें। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, write the importance of recycle bin. Recycle bin की इंपॉर्टेंस हमें बतानी है। तो रिसाइकल बिन हमने क्या देखा था, रिसाइकल बिन जो होती है वो इस तरीके की होती है आपके कंप्यूटर में, जो आपने कभी देखी भी होगी। रिसाइकल बिन में हमारी जितनी भी फाइल्स डिलीट हम करते हैं वो सारी रिसाइकल बिन में पहुँच जाती हैं, ठीक है। मान लीजिए मैंने ये वाली फ़ाइल डिलीट कर दी और फिर गलती से भी डिलीट अगर हो गई है तो वो सीधी रिसाइकल बिन में जाएगी, वो परमानेंटली डिलीट नहीं होगी। तो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा यही है कि रिसाइकल बिन में जो है, इसका मेन पर्पस होता है रिसाइकल बिन का कि वो यूज़र को एक चांस दें कि वो अपनी डिलीटेड फाइल्स को रिव्यू कर सकें। अब मान लीजिए मैंने ये फाइल है, ठीक है, ये वाली फाइल मैंने गलती से डिलीट कर दी और ये बहुत ज़रूरी फाइल है और मुझे दोबारा ये देखनी है कि ये डिलीट होके किधर गई है, तो हम मैं सीधा रिसाइकल बिन खोलूँगी। मुझे दोबारा अगर इसको रिस्टोर करना होगा तो मैं रिसाइकल बिन खोल के इस फाइल को रिस्टोर कर सकती हूँ और ये मेरे लिए काफ़ी अच्छा चांस रहेगा। And folder one more time before they are permanently remove from the system, क्योंकि ये परमानेंटली रिमूव नहीं होती है फाइल, परमानेंटली तभी रिमूव होगी जब हम रिसाइकल बिन से उसको रिमूव करेंगे, ठीक है। तो रिसाइकल बिन का सबसे बड़ा फ़ायदा यही है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, how can you copy a formula in an cell Excel worksheet. Excel worksheet में फॉर्मूला कैसे कर, कर कॉपी करते हैं? Just use the old good way and copy and paste. Click the cell with the formula to select it. Press Ctrl plus C to copy the formula. Select a cell or a range of cells where you want to paste the formula to select uh, and Ctrl V दबा दो। या फिर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर फर्स्ट में आपने इसको हमने निकाल लिया, उसके बाद इसको ड्रैग करते हुए अगर आप नीचे ले जाएंगे तो सीधा वो फिर कॉपी होके नीचे तक आ जाएगा। अगर आप ये नहीं कर रहे हैं तो कोई भी सेल, मान लीजिए इस सेल को मुझे कॉपी करना है तो इस पर मैं क्लिक करूंगी। क्लिक करने के बाद मैं कंट्रोल सी प्रेस करूंगी, इसको पूरे को सिलेक्ट करके कंट्रोल सी करके मुझे मान लीजिए यहाँ पे इसको करना है, इस पे इस सेल पे मैं क्लिक करूंगी और यहाँ पे आने के बाद मैं कंट्रोल वी प्रेस कर दूंगी। तो इससे क्या होगा, इससे मैं आसानी से अपने फॉर्मूला को पेस्ट कर सकती हूँ। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन एक बार देख लेते हैं। What do you mean by main document in context to mail merge? Mail merge से आप मेन डॉक्यूमेंट से क्या समझते हैं? मेल मर्ज किसमें, मेल मर्ज के संदर्भ में मेन डॉक्यूमेंट कहने से आप क्या समझते हैं? तो देखिए, the main document contains a basic text that is the same in all the output document. It may contain a letterhead, text and instructions in merge field or for inserting text such as recipient names and addresses that vary from one output document to another. अब पहले सबसे पहले आप ये समझिए मेल मर्ज क्या होता है। मेल मर्ज ये होता है कि आपने कोई मेल लिखी है, ठीक है, और वो मेल आपको आपके बॉस के साथ साथ या फिर आपको आपके प्रिंसिपल के साथ साथ जितने भी स्कूल में बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको भी भेजनी है। तो आप क्या करेंगे, आप सभी को थोड़ी ना मेल लिखते फिरेंगे, कितने सारे स्टूडेंट होते हैं, पंद्रह सौ, दो हज़ार स्टूडेंट होते, दो हज़ार बार आप वही सेम मेल लिखेंगे या कॉपी करेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। इसके लिए आपको वर्ड में दिया गया है मेल मर्ज का ऑप्शन, ठीक है। इसमें क्या करना होता है, आपको कंटेंट तो सेम वही रहेगा, बस आपको नेम जो है, लिस्ट में नाम जो है और एड्रेस जो है वो बदल देने होते हैं। और जो मेन डॉक्यूमेंट होता है, जो मेन आपकी जो चीज़ें थी, मतलब मान लीजिए मैंने ये लिखा है, सभी को ये बताने के लिए मेल लिखा है कि कल स्कूल बंद रहेगा, ये जो था ये कल स्कूल बंद रहेगा, वो चीज़ मेन है, ठीक है, वो चीज़ सेम रहेगी सबके लिए, बस एड्रेस और ये जो लास्ट नेम फर्स्ट नेम ये सब है, स्ट्रीट एड्रेस, ये सब चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो यही होता है मेन डॉक्यूमेंट, जो कि हमारी मेन, अ, बेसिक टेक्स्ट जो है वो सभी के लिए जो सेम है वो हमारे आउटपुट डॉक्यूमेंट में रहेगा, वही मेन डॉक्यूमेंट है। आगे बढ़ते हैं, ला-, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, बताओ व्हाट इज लाइन स्पेसिंग, यानी लाइन स्पेसिंग क्या है। तो देखो, line spacing determines the amount of vertical space between lines of text in a paragraph. By default line are single spaced, meaning that the spacing accommodates the largest font in that line plus a small amount of extra space. Paragraph spacing determines the amount of space above or below a paragraph. अब देखिए, इसका मतलब ये है कि मान लीजिए आपने एक पूरा एक पैराग्राफ लिखा, वो इतनी दूर ज-, लाइन स्पेस है, मतलब स्पेस उनमें बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो अगर हमें स्पेस को कम करना है तो हम क्या करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे। वर्ड में आपको यहाँ पर लाइन स्पेसिंग का एक आइकन सा दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। इस पर बहुत सारी स्पेसिंग होती है, वन पॉइंट ज़ीरो की, ठीक है, वन पॉइंट वन फाइव की, फिर वन पॉइंट फाइव की, फिर टू पॉइंट ज़ीरो की, फिर टू पॉइंट फाइव की, थ्री, अ, पॉइंट की, ठीक है। या फिर आप ऐड स्पेस कर सकते हैं पैराग्राफ से पहले, या रिमूव स्पेस कर सकते हैं पैराग्राफ के बाद। तो ये लाइन स्पेस क्या करती है, ये लाइन स्पेस वर्टिकल स्पेस देती है। ये जो वर्टिकल स्पेस है ये फिर हट जाएगा और ये लाइन यहाँ पर इतने पास इसके आ जाएगी, ठीक है। तो यही होता है आपका लाइन स्पेसिंग। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आंसर द फॉलोइंग, फर्स्ट और बी दोनों ही पार्ट्स आपको करने हैं। एक वर्ड डॉक्यूमेंट में कौन-कौन से ऐसे की कॉम्बिनेशन हैं जो आप प्रेस करेंगे इन फॉलोइंग एक्शंस के लिए, ठीक है। कौन से ऐसे व-, मतलब वर्ड दस्तावेज में निम्न कार्यों को करने के लिए आप किन-किन संयोजनों की कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल करेंगे। इसका मतलब स-, शॉर्ट में यही है कि भाई बताओ तुम्हारी शॉर्टकट की कौन सी है इन सभी को करने के लिए, ठीक है। तो देखिए करते हैं हम। सबसे पहले है फर्स्ट ओपन फाइल करने के लिए। फाइल ओपन करने के लिए कंट्रोल की होती है कंट्रोल ओ, ये बात सभी को पता होगी। सेकेंड है to print preview the document.
कोई भी हमें प्रिंट का प्रीव्यू लेना है तो हम क्या प्रेस करेंगे, कंट्रोल प्लस पी, ठीक है। उसके बाद थर्ड है to start spelling and grammar check. Spelling और ग्रामर चेक करने के लिए हमें प्रेस करना होगा एफ सेवन। फंक्शन की है ये एक एफ सेवन। उसके बाद सेंटर अलाइन करने के लिए टेक्स्ट को अगर हमें सेंट्रल अलाइन करना है, जो अभी हमने पीछे देखा था ना, अलाइनमेंट बीच में करनी है तो क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस ई, ठीक है। अगर हमें, मैं वैसे बता देती हूँ, कंट्रोल लेफ्ट में करनी है तो कंट्रोल प्लस एल, राइट में करनी है तो कंट्रोल प्लस आर, ठीक है। और अगर हम जस्टिफाई करना है तो कंट्रोल प्लस जे। आपकी सुविधा के लिए मैं आपको अभी ये आपकी जो कीज़ हैं ये भी मैं आपको दिखा दूंगी, ठीक है। नेक्स्ट बी पार्ट एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे बेसिकली क्या किया हुआ है, ये India is a vast country, it is rich in minerals and agriculture. In the above text there are two underline, ये जो अंडरलाइंड वर्ड्स हैं ये गलत लिखे गए हैं। अब ये गलत वर्ड्स को हमें रिप्लेस करके दिखाना है, तो हमें करेक्ट स्पेलिंग भी लिखनी है, दिखानी है और स्टेप्स भी लिखने हैं इन सभी को सही करने के लिए। तो पहले आप ये देख लीजिए, अगर आप देख ही लेंगे प्रैक्टिकल वे में तो आप आराम से स्टेप्स लिख लेंगे रिप्लेस करने के लिए। चलिए तो मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने वो सेम सेंटेंस यहाँ लिख दिया, India is a vast country, it is rich in minerals and agriculture. तो कंट्री और एग्रीकल्चर की स्पेलिंग गलत है, तो इसको अगर हमें रिप्लेस करना है तो मैंने आपको क्या कहा था, यहाँ पे आपको मैग्नीफाइंग या फिर एडिटिंग के अंदर रिप्लेस का ऑप्शन मिलता है, रिप्लेस पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। रिप्लेस पे आपको क्लिक करना है। एक मिनट आप रुकिए। हाँ जी, तो हमें हमें इसमें रिप्लेस ही करना है। मुझे लगा कभी स्पेलिंग वगैरह चेक करनी है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, कंट्रोल एच आप प्रेस कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर सीधा इस तरफ आके रिप्लेस पे क्लिक कर सकते हैं। फाइंड what, फाइंड what में हमें क्या करना है, जो सबसे पहला गलत वर्ड है, तो गलत वर्ड क्या है अब इसमें, गलत वर्ड है इसमें C O N T R Y, ठीक है, country C O N T R Y, एक मिनट, गलत वर्ड पहले हम इसमें लिखेंगे C O N T R Y, और इसको किससे रिप्लेस करना है हमें, इसकी सही स्पेलिंग से। कंट्री की स्पेलिंग क्या होती है, C O U N T R Y है ना, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इसको सिंपली इस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो ये रिप्लेस होके इस वर्ड में बदल जाएगा। इस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो जितने भी ये वर्ड गलत हैं, इससे जितने भी वर्ड गलत हैं वो आपके रिप्लेस होके इसमें हो जाएंगे। अगर इस पे क्लिक करेंगे तो फाइंड नेक्स्ट पे आप आ जाएंगे, जो कि हमें कहीं भी नहीं दिखाई दे रहा है, ऐसा वर्ड हमने एक ही लिखा हुआ है। तो ये सिंपली हमें यहाँ पर रिप्लेस पे क्लिक करना है और देखिए वो वर्ड जो है चेंज होके कंट्री में बदल गया और हमारी स्पेलिंग भी ठीक हो गई। अब हमें एग्रीकल्चर इसको ठीक करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस वर्ड को जो हमने गलत लिखा हुआ है उसको हम टाइप करेंगे। उसके बाद हमें जो सही वर्ड लिखना है वो टाइप करेंगे। ठीक है, तो एग्रीकल्चर की स्पेलिंग क्या होती है, एग्रीकल्चर। ठीक है, इसको हम फिर रिप्लेस कर देंगे और ये देखिए आपका रिप्लेस हो गया एग्रीकल्चर से। अगर मैं बोलूं कि आपको अगर यही चीज़, मान लीजिए मैंने ये लिखा हुआ है और अगर मैंने यही चीज़ आपको स्पेलिंग चेक करने के लिए कही है तो आप क्या करेंगे, सिंपली कुछ नहीं करना, आपको रिव्यू पे जाना है। यहाँ पे आपको रिव्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, ये रहा ये रिव्यू टैब। इसमें आपको सबसे पहला ऑप्शन दिखता है स्पेलिंग एंड ग्रामर का, इस पे आपको क्लिक करना होता है। और जो भी गलत स्पेलिंग होती है ना, जैसे मैंने यहाँ पर जानबूझ के कंट्री की स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, तो वो गलत स्पेलिंग ऊपर आपको दिखाई देगी रेड कलर में, और जो सही स्पेलिंग है वो यहाँ पे आपको दिखाई देगी, कंट्री, बिल्कुल सही स्पेलिंग। अब इस पे आपको क्या करना है, इग्नोर वंस। इग्नोर वंस का मतलब ये है कि मैं चाहती हूँ यही स्पेलिंग रहे, गलत ही रहे, और आप इसको इग्नोर कर देंगे। इग्नोर ऑल का मतलब है जितनी भी यहाँ पर गलत स्पेलिंग है उसको सबको इग्नोर करना है, इसको डिक्शनरी में ऐड करना है, चेंज करना है या सभी को चेंज करना है। तो मैं यहाँ पे चेंज पे अगर क्लिक करती हूँ तो वो चीज़ चेंज होके सही बन गई। तो ये होता है स्पेलिंग और ग्रामर का काम, और फिर उसके बाद वो बाकी था आपका रिप्लेस का काम। ठीक है, उम्मीद करती हूँ आपको समझ आ गया होगा। तो ये हमने पूरा कर लिया, और इसके जो स्टेप्स हैं वो आप खुद से लिखेंगे, क्योंकि मैंने आपको प्रैक्टिकल में बता ही दिया है, स्टेप्स आपको खुद से लिखने हैं ताकि आपको भी समझ आए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को आगे बढ़ाने से पहले हम पहले शॉर्टकट कीज देख लेते हैं सारी। ठीक है, सबकी अलग-अलग शॉर्टकट की यूज होती है। कुछ होती है बेसिक शॉर्टकट की, फिर होती है एम एस वर्ड की शॉर्टकट की, फिर एम एस एक्सेल की, आउटलुक की और डेली यूज की शॉर्टकट की होती है। तो सबसे पहली शॉर्टकट की क्या आती है, कंट्रोल प्लस ए। ये क्यों होती है, ये सिलेक्ट करने के लिए होती है, ऑल, सिलेक्ट ऑल। इसका मतलब हमें जितना भी पेज पे कंटेंट है उसको हमें सिलेक्ट करना है, तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल ए प्रेस करेंगे। कंट्रोल बी जो होती है वो बोल्ड के लिए होती है। ठीक है, कंट्रोल सी हमें कॉपी करना है कोई, कंट्रोल एक्स कट करने के लिए, कंट्रोल एन कोई भी नया डॉक्यूमेंट ओपन करना है उसके लिए, कंट्रोल ओ जो होती है ओपन करने के लिए डॉक्यूमेंट। तो ये सारी आपको पढ़ लेनी है एक बार अच्छी तरह से, ठीक है। इसका जो pdf है वो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है THCLASSES, ठीक है। मैं उस इसका pdf आपको प्रोवाइड करवा दूंगी, या फिर जो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं इसमें, जो हमने जैसे कि कंप्यूटर की सारी शॉर्टकट कीज़ है, ये आपको लर्न कर लेनी है, ये आती ही हैं, ठीक है। जैसे हमने पीछे क्वेश्चन में देखा तो आपको शॉर्टकट कीज़ ना पूछ के कई बार कॉम्बिनेशन की बताओ कौन कौन सी आप यूज़ करोगे, तो नाम से कंफ्यूज मत होना, है वो शॉर्टकट की ही, ठीक है। कॉम्बिनेशन हो या शॉर्टकट हो, सेम चीज़ है। तो ये आपको THCLASSES हमारे telegram group पे मिल जाएगी इसकी pdf, वो आप ज़रूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एट्थ क्वेश्चन, आंसर करना है हमें फॉलोइंग। इसमें भी ए और दो बी पार्ट है। तो इसमें बेसिकली क्या बोला है, एक पोल्ट्री, पोल्ट्री फार्म है, ठीक है, और उसमें जो परसेंटेज है एग्स की मंथ वाइज सोल्ड जितने हुए हैं जनवरी से लेकर मई तक, वो सारे दिए हुए हैं। अब हमें क्या करना है, स्टेप्स लिखने हैं for plotting a pie chart based on the given data. अब हमें क्या करना है, हमें एक पाई चार्ट बनाना है। पाई चार्ट बनाने के, के क्या स्टेप्स होंगे वो हमें इसमें लिखने हैं। एक पोल्ट्री फार्म में जनवरी से मई महीने तक बेचे गए अंडों की प्रतिशत संख्या दी गई है और हमें एक पाई चार्ट बनाते हुए एक मतलब एक स्टेप लिख के दिखाने हैं क्या क्या स्टेप होंगे, ठीक है। तो पहले मैं आपको प्रैक्टिकल दिखाती हूँ और स्टेप्स तो आप खुद ही लिख सकते हैं, है ना। चलिए तो प्रैक्टिकल देख लेते हैं इसका अच्छे से। इसको करने के लिए हमें बेसिकली वर्ड की ज़रूरत होगी अगेन, ठीक है। तो हमने यहाँ पर वर्ड खोल लिया है, इसमें हमें इंसर्ट टैब पे जाना होता है और इंसर्ट टैब पे जाने के बाद हमें यहाँ पे चार्ट का ऑप्शन दिखता है, ठीक है। आप कैसे लिखेंगे स्टेप, सबसे पहले हम इंसर्ट टैब पे जाएंगे, उसके बाद इंसर्ट टैब में हम चार्ट पर जाएंगे और यहाँ पर हमें फोर्थ नंबर पर हमें पाई का ऑप्शन, पाई चार्ट का ऑप्शन दिखेगा, जिसमें हमें फर्स्ट ही ऑप्शन पाई का दिखता है, उसे हमें क्लिक करना है। जैसे हम इसको क्लिक करके ओके पे क्लिक करेंगे, उसके बाद हमें क्या दिखाई देगा, उसके बाद हमें इस तरीके से जो है, जो भी डाटा हमें दिया हुआ है इस तरीके से देखिए, इस डाटा को आपको, इस डाटा को आपको इसमें चेंज करना है। जैसे फर्स्ट में आप लिखेंगे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, फोर्टी परसेंट है इसका, ट्वेल्व परसेंट है इसका, ट्वेंटी थ्री परसेंट है, तो इसको आपको इसमें लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो देखते हैं ऐसे, जनवरी, जनवरी में कितना है, फोर्टी परसेंट। मैं अभी फ़िलहाल इसको आ, वैसे ही ले लेती हूँ, ठीक है, डाटा को। फरवरी, फरवरी में मान लीजिए मैंने ले लिया forty five percent, forty five percent ले लिया मैंने, ठीक है। उसके बाद आपका आता है मार्च, मार्च में मैंने ले लिया फिफ्टीन परसेंट। तो ये पूरा हो गया आपका और इस डाटा को हम हटा देते हैं। तो इसको आपको लिख, आपने डाटा लिख दिया, उसके बाद आपको क्या करना है, इसको कट कर देना है। कट करने के बाद आप अगर इस पे आएंगे तो यहाँ पे ये देखिए आपका जो डाटा था वो यहाँ पर आपको इस तरीके से दिखाई देगा। ठीक है, ये पाई चार्ट आपका इस तरीके से बन जाएगा। और इसको अगर आपको ये देखना है, परसेंट में दिखाना है, तो ये देखिए ये आ गया आपका मार्च 15%, जनवरी 40% और फरवरी 45%। तो इस तरीके से आप पाई चार्ट को इंसर्ट कर सकते हैं अपने वर्ड डॉक्यूमेंट में। एक्सेल में भी इसी तरीके से आपको इंसर्ट करना होता है। चलिए बढ़ते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन की ओर। तो आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपको क्या करना है, मैं उम्मीद करती हूँ पाई चार्ट वाला आपको समझ आ गया होगा। स्टेप्स आपको मुझे बताने हैं क्या स्टेप्स होंगे इसको लिखने के। ठीक है, स्टेप मुझे कमेंट सेक्शन में आप लिखकर ज़रूर बताएंगे और प्रैक्टिकली आपने देख ही लिया है किस तरीके से होगा। बस जो जो मैंने आपको बताया है, जैसे हमें इंसर्ट पे क्लिक करना है, इंसर्ट पे क्लिक करने के बाद हमें आ, क्या बोलते हैं, आ, चा, चार्ट पे क्लिक करना है, चार्ट पे क्लिक करने के बाद हमें थर्ड या फोर्थ ऑप्शन में पाई मिलेगा। ठीक है, तो वो चीज़ें आपको स्टेप में लिखनी है। अब यहाँ पर एक टेबल दोबारा दी गई दी गई है। इसमें क्या हुआ है, इस टेबल में हमें सेल सेल फिगर जो है एसी की जो भी सोल्ड हुई है मेजर सिटीज़ में यूपी की, तो वो हमें 2010 से 2013 की दी गई है। और फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ इसमें हमें फॉर्मूले के हिसाब से हमें ये बताना है कि कौन-कौन से फॉर्मूले किस तरीके से यहाँ पर लगेंगे और कौन-कौन सी सेल हमें लगानी है। तो ये चीज़ आपको इसमें बतानी है। ठीक है, तो देखते हैं इसको एक्सेल में हमें करना है, एक्सेल में करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए मैंने उसको इस टेबल को मैंने यहाँ पर एक्सेल में बना दिया है। तो सबसे पहले क्वेश्चन में आपसे बोला है वर्ष 2012 की कुल सेल हमें निकालनी है। तो वर्ष 2012 ये रहा आपका, इसकी कुल सेल निकालनी है, मतलब जितनी भी सेल हुई है, चाहे वो मुरादाबाद में या लखनऊ में, आगरा में या बरेली में। तो हमें इसको निकालने के लिए इस लाइन को यहाँ से लेके इस सेल में हमें इसको निकालना पड़ेगा। कुल सेल निकालनी है, कुल जहाँ पे भी आपको टोटल दिखाई दे, टोटल सम निकालना है, तो इक्वल टू लिखेंगे एस यू एम। ठीक है, उसके बाद हमें यहाँ से लेकर यहाँ तक इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि हमें 2012 की टोटल सेल निकालनी है। ठीक है, 2012 को नहीं लेना, वो साल है ना, सेल तो ये वाली है सारी। और फिर ब्रैकेट बंद कर देंगे और एंटर प्रेस करते ही हमारे पास टोटल सेल निकल कर आ जाएगी 2850। अब आपको लिखना क्या है इसमें, आपको लिखना है ये फॉर्मूला इक्वल टू सम B four E four. अब बी फोर ई फोर क्यों लिया, ये रही बी की लाइन। अब ये जो ये है 2012, ये किस, किस नंबर पे है, 4 नंबर पे है, और ये बी की लाइन है, ठीक है। यहाँ से 4 नंबर पे, यहाँ से स्टार्ट होके ई फोर तक हमने लिया है, यानी कि ये पूरी लाइन हमने ली है, इसलिए यहाँ पर आपको क्या लिखना पड़ेगा, equal to sum bracket open B four and E four और फिर उसके बाद ब्रैकेट क्लोज। तो यह हो जाएगी वर्ष 2012 के कुल सेल। तो आपको पेपर में ये फॉर्मूला लिखना पड़ेगा और आपको कुछ नहीं लिखना है, ठीक है। मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा रही हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आ जाए। अब है मुरादाबाद शहर में 2010 से 2013 के बीच हुई कुल सेल। अब हमें क्या बोला है, मुरादाबाद एक पूरा हमें बता दिया कि वही मुरादाबाद की निकालनी है ये वाली। इसमें हमें बोला भी क्या है, 2010 से 2013 के बीच की हुई सेल। 2010 ये रहा और 2013 ये रहा, तो यहाँ पर हमें निकालनी पड़ेगी ये। क्या करेंगे, कुल सेल निकालनी है, तो equal to S U M bracket open, यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद इसको ड्रैग करते हुए नीचे ले आएंगे और ब्रैकेट क्लोज कर देंगे, तो ये कुल सेल हो जाएगी 3300। उम्मीद करती हूँ बी टू और बी फाइव किस तरह या किस तरीके से आया आपको समझ आ गया हो। बी टू ये है, ये बी टू की लाइन है, यहाँ से ही तो स्टार्ट है, और बी फाइव यहाँ पे ख़त्म है, तो इसलिए यहाँ पर हमने बी टू और बी फाइव लिखा, ठीक है। उसके बाद है 2012-13 में आगरा और लखनऊ में हुई कुल सेल। तो हमें आगरा और लखनऊ की दोनों की निकालनी है, तो हमें किसी कोई भी एक खाली सेल आप ले लीजिए, मान लीजिए मैंने ये वाली ले ली, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करूँगी, इक्वल टू, एक मिनट, यहाँ पर हम आते हैं, मैंने लिखा इक्वल टू SUM। अभी मैं सिर्फ सम का बता रही हूँ, कुल सेल, इस कुल सेल मतलब हमें सम का ही फॉर्मूला लगाना है, चाहे कितनी भी वो हो, ठीक है। सम और क्या क्या बोला है हमें, लखनऊ और आगरा दोनों की, तो लखनऊ और आगरा दोनों साथ में ही है, यहाँ से क्लिक करते हुए और यहाँ तक हमें जाना है, सी टू से डी फाइव तक, ये डी है, ये फाइव तक, और एंटर प्रेस करते ही हमारा आंसर सात चार हज़ार सात सौ पचास आ गया। अब लास्ट है बरेली में 2010 से 2013 के बीच हुई औसत सेल। तो बरेली कहाँ है हमारा, बरेली ये रहा। अब इसमें हमें बताना है कि यहाँ से और यहाँ तक पूरी औसत सेल यानी एवरेज सेल कितनी हुई है। तो इसका फॉर्मूला होता है equal to A V E R A G E average bracket open, यहाँ से ड्रैग करते हुए यहाँ तक हमें सिलेक्ट करना है, ब्रैकेट क्लोज करना है, ब्रैकेट ओपन और क्लोज करना है, याद रखिएगा, और एंटर करना है। तो हमारे पास एवरेज सेल आ जाएगी सात सात सौ पिचहत्तर। तो ये थी पूरी आपकी इस क्वेश्चन का आंसर। और आपको करना क्या है, आपको सिर्फ ये फॉर्मूले याद करने हैं। एवरेज करके हमें फिर ब्रैकेट ओपन करके इक्वल्स टू से स्टार्ट होगा फॉर्मूला। ये जो ब्रैकेट है इनके अंदर हमें सेल के नाम लिखने हैं और फॉर्मूला जो भी है, जैसे सम करना है तो एस यू एम करेंगे, एवरेज करना है तो एवरेज का फॉर्मूला लगाएंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। एंड यहाँ पर आपकी वीडियो कंप्लीट हो जाती है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो समझ में आई होगी, पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक करिएगा, इस पर बहुत सारी मैंने मेहनत करी है आप सभी बच्चों के लिए, और शेयर करिएगा अपने सभी साथियों के साथ। बहुत अच्छे से मैंने समझाने की कोशिश की है, प्रैक्टिकली आपको समझाया है। स्टेप्स जो मैंने आपको बोले हैं वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए, ताकि मुझे भी पता चले कि कितने बच्चों को अच्छी तरह ये चीज़ें समझ आई है या नहीं, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। और इसके साथ साथ हमारा जो Telegram group है वो ज्वाइन कर लीजिए। आपको सभी जो डिटेल्स हैं pdf की हो या फिर आगे जितनी भी नोटिफिकेशन वगैरह हैं वो सारी वहाँ से मिल जाती हैं। और सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करके हमारे चैनल पर हमारे साथ जुड़िए और अपने पेपर की तैयारी अच्छे से कीजिए। Thanks for watching.